Learning market with Manish में आज हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल का डिस्कशन करेंगे। कल फिर निफ्टी एक्सपायरी है, उसका डिस्कशन भी कर लेंगे। एंड ये समझने की कोशिश करेंगे कि आज का हमारा डिस्कशन क्या था, कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा, एंड ये देख लेंगे कि हम कल के मार्केट को कैसे अप्रोच कर सकते हैं। ये भी समझ लेंगे कि आज हमने कैसे अप्रोच करने की कोशिश करी। आज अगर टेक्निकल टर्म्स में देखेंगे तो आज सॉर्ट ऑफ कॉल सेलर्स का दिन था। कॉल सेलर्स को आज थोड़ा अपॉर्चुनिटी रहा ठीक ठाक पैसा बना लेने का। बैंकेक्स में मैं देख रहा था पुट के प्रीमियम्स भी कभी कभी अचानक से स्पाइक कर रहे थे, तो कोई उसमें कोई फायदा उठा पाया हो तो उठाया हो। मिड कैप में अच्छा ट्रेड्स बन रहा था, मिड कैप अच्छा खासा ब्रेकडाउन भी दिया एंड लास्ट में ऊपर बाउंस करने की कोशिश करी, लेकिन वो ठीक है, मतलब मोटा मोटी आपका इसी तरह से ट्रेड था। तो आज का ओवरऑल डे अजीब तरह का था, था थोड़ा सा था। कैसे क्या रहा, क्या हमने ग्रुप में डिस्कशन किया, live market में हमने कैसे चीज़ों को अप्रोच करने की कोशिश करी, वो सब देख लेते हैं एंड उसके बाद अपना डिस्कशन हम आगे कंटिन्यू करेंगे। दो तीन चीज़ें ध्यान रखिएगा। ये मार्केट ऐसा होकर रखा है कि डेली मूवमेंट है, बट आप किस चीज़ को किस प्राइस पे बाई करते हैं उसके हिसाब से वो डिटरमाइन होता है। मैं आपको एग्जांपल दूंगा। आज के डेट में जब मार्केट नीचे की तरफ था तो भी कॉल के प्रीमियम थोड़े से हाई चल रहे थे। मैं बैंकेक्स का भी देख रहा था, फिर निफ्टी का भी, मिड कैप निफ्टी का भी देख रहा था। अब वो हाई प्रीमियम कॉल के चल रहे थे, मार्केट ऊपर पुल किया है बट कॉल के प्रीमियम फिर बढ़े नहीं। क्यों? क्योंकि थीटा डीके में वो चले गए। तो ये कुछ कुछ चीज़ें रहेंगी जो आपको जान के रखना पड़ेगा, और इसीलिए मैंने आज दोपहर में ही एग्जैक्टली वार्न किया कि भाई करंट एक्सपायरी में मत ट्रेड करो। क्यों? क्योंकि आप तो बाइंग के हिसाब से जाओगे और उसमें फिर प्रीमियम डीके होगा, फिर ख़त्म हो जाओगे। तो बहुत सारी चीज़ें रहती हैं जो आपको जान के रखनी चाहिए। आज का जो मार्केट था इस तरीके का क्यों था? क्योंकि अगर आप नोटिस करेंगे तो बैंक निफ्टी वीक था। अब बैंक निफ्टी भी देखेंगे तो ओवरऑल वीकनेस सिर्फ एचडीएफसी बैंक में दिख रही थी, बट फिर भी बैंक निफ्टी ढाई सौ पॉइंट डाउन बंद हुआ है। अगर ओवरऑल देखें हम तो खाली बस एचडीएफसी बैंक की डाउन, एसबीआई थोड़ा सा गिरा है, बट मेजर बैंक में कोई गिरे नहीं। ये मेजर बैंक छोड़ के बाकी सारे बैंक्स में हालत खराब था। मैं बीच में वार्न भी किया था कि वीकनेस बढ़ रहा है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बढ़ाते जाइए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस नीचे करते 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 जब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस शूट किया तो उसके बाद एग्जिट हुआ, लेकिन इस तरीके से था। और आज वही हुआ, फिर से रिलायंस ऊपर, फिर से वही इन्फी ऊपर, एंड उन लोगों ने निफ्टी को बचा के रखा सो that index दिखता रहे कि भाई मार्केट तो ऊपर है, क्योंकि बात तो लोग इंडेक्स की ही करेंगे ना। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा आपको, आ, ये आ, जो थोड़ा समझदार है वो समझ पाएंगे इस चीज़ को, जिनके पास दिमाग की कमी है उनके लिए तो भाई कोई उपाय ही नहीं है।
देखिए, जब भी कंसंट्रेशन ऑफ मनी एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ स्टॉक्स में चला जाता है ना, तो वो थोड़ा सा पैनिक क्रिएट करता है अगर थोड़ा भी सेलिंग प्रेशर आया तो। हम ऐसे वर्ज पे खड़े हैं जहाँ पे हर म्यूचुअल फंड दस दस परसेंट होल्ड कर रहा है, H D F C bank दस दस परसेंट, रिलायंस, उनका स्मॉल कैप फंड है उसमें भी दस परसेंट रिलायंस, दस percent H D F C bank, जबकि ये तो स्मॉल कैप नहीं है, मतलब गांजा फूक के तो खरीद नहीं रहे ना स्टॉक्स, बट फिर भी स्मॉल कैप में भी मिड कैप में भी आप रिलायंस और एच डी एफ सी को दस दस परसेंट रख रहे हो। क्यों? क्योंकि आपको भी मालूम चल रहा है कि भाई हमको पोर्टफोलियो बचा के रखना होगा, बाकी जगह में रिटर्न आएगा नहीं आएगा कोई गारंटी नहीं है, ये दोनों को बचा के रखना पड़ेगा। तो इन दोनों को मतलब म्यूचुअल स्मॉल कैप स्टॉक्स भी खरीद वाले भी खरीद रहे हैं, लार्ज कैप वाले भी खरीद रहे हैं, इंडेक्स वाले तो खरीद ही रहे हैं, जिसको जो मन में आ रहा है कर रहा है। जब भी ऐसा कंसंट्रेशन रिस्क बनता है, ये ऊपर जाते समय जितना अच्छा लगता है, गिरते समय भी उतना ही खराब लगेगा, क्योंकि आप किसी भी एंगल से स्मॉल कैप में रिलायंस को और एच डी एफ सी को नहीं देखना चाहते थे, लेकिन वो चल रहा है। तो ये ये सब प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो आपको लग रहा है कि आपका स्मॉल कैप फंड क्यों नहीं रिटर्न दे रहा है, उसका मेन रीजन ये है कि आपके स्मॉल कैप में तो लार्ज कैप बैठा हुआ है, जबकि स्टॉक्स स्मॉल कैप के बहुत बड़े थे। तो कुछ तो चल रहा है जो आपसे हाइड किया जा रहा है, एंड ये अभी दिक्कत नहीं देगा बट बाद में दिक्कत देगा। अच्छा, ये प्रॉब्लम सिर्फ यहाँ नहीं है, सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ये चीज़ हो रही है, यूएस में भी सेम ही है। टॉप छः सात स्टॉक्स के कारण ही डेली वही कहानी चल रही है। वहाँ का डाउ जोन्स तो लास्ट तीन चार दिन महीने से वो thirty nine to forty thousand ही घूम रहा है, वो तीन चार स्टॉक्स के कारण ही। किसी दिन एनवीडिया ऊपर चला जाता है, किसी दिन एप्पल ऊपर चला जाता है, किसी दिन माइक्रोसॉफ्ट ऊपर चला जाता है, उसके कारण वो बेचारा बचा रहता है। जैसे हमारे यहाँ किसी दिन एच डी एफ सी ऊपर जाएगा, किसी दिन आई सी आई सी ऊपर जाएगा, किसी दिन रिलायंस ऊपर जाएगा। जब भी इस तरह का होगा कंसंट्रेशन, ऊपर जब तक रहा मार्केट तब तक तो ठीक है, गिरना जब चालू होगा तो उसके बाद ये बहुत इश्यूज क्रिएट करेगा। और इस तरह के बबल्स मतलब क्या ही कहा जाए, अब वो कब ब्रस्ट होगा पता नहीं। बबल बबल कहते कहते तो हम अठारह हज़ार से चौबीस हज़ार पे आ गए, अभी चौबीस हज़ार से तीस हज़ार पे भी जा सकते हैं, ऐसा कोई गारंटी नहीं है कि नहीं जाएंगे, जाने का जा ही सकते हैं, लेकिन थोड़ा कॉशियस हो जाने का टाइम है अभी। अभी मैं बार बार वार्न कर रहा हूँ लेकिन लोगों को नहीं समझ में आएगा, जब आपको समझ में आएगा तो आपको दिक्कत दिखेगा। और ये चीज़ मैं आपको जो मैंने बात आपको बताई, जाके चेक करिएगा, आपके भी काफ़ी स्मॉल कैप फंड्स में एच डी एफ सी और रिलायंस दिखाई दे देंगे आपको। मतलब म्यूचुअल फंड्स वालों ने कुछ भी करके रख। चलिए देखते हैं कि आज हमारा डिस्कशन क्या था, कैसे हमने मार्केट को अप्रोच करने की कोशिश करी और कल के लिए हमारा डिस्कशन क्या रहेगा। ओके, सो पहले यहाँ पे आते हैं। मैंने 920 पे अपडेट करने का लिखा, मैंने ये लिखा फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड क्रूशियल, टूटने पे दिक्कत देगा। बैंक निफ्टी खुलते के संग ही फर्स्ट कैंडल में ही फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड तोड़ा, थोड़ा सा नीचे, फिर बाउंस, थोड़ा सा और ऊपर बाउंस। यहाँ पे जब था तब मैंने कुछ अपडेट किया था, वो देखते हैं पहले, ठीक है। मैंने ये अपडेट किया 925 पे, 24, 330, 350, 52, 550, 600, ये ये रेंज मैंने दिया, ये रेंज के बाहर ही सर्च करिएगा, ठीक है। जब वो 660 के बाहर जाने वाला था, देखिएगा आप, तो वहीं से वो 660 के पास से ही टर्न कर गया, ठीक है। तो उसको वो क्रॉस नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं क्रॉस कर पा रहा है? क्योंकि उसको वहाँ पे हर्डल जोन क्रिएटेड है। एनीवेज, मैंने 1024 पे अपडेट किया कि मूव्स मिल भी रहे हैं तो सिंगल कैंडल आज इजी नहीं होगा ट्रेडर्स के लिए, ठीक है। और फिर मैंने ये लिखा कि मूव तो मिड कैप निफ्टी ने दिया है और ये सब आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए। अब फिर मैंने लिखा हर बाउंस में सेल्फ सेलिंग ही के लिए यूज़ किया जा रहा है, स्टॉक्स ऑन इंडेक्स में ज़्यादा पेन है, आ, कोई न्यूज़ है क्या समझ में नहीं आ रहा है आप। आ, फिर मैंने ये एस एल लेवल दिए कि ये लेवल एस एल के लिए रखिएगा, वीकनेस बढ़ते ही जा रहा है। फिर मैंने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और मूव करवाया, ठीक है। ट्रेलिंग एस एल मूव कराने के बाद फिर मैंने ये लिखा भी कि यहाँ पे देखिए फिर अटकने की कोशिश कर रहा है मार्केट। एंड उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे अपडेट किया कि भाई अब नेक्स्ट मूव निफ्टी बैंक में या तो फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड ऊपर तोड़े या फोर ट्वेंटी नीचे तोड़े, जिस साइड तोड़ेगा उसी साइड मूव मिलेगा। बैंक एक्स में हंड्रेड एंड टू फिफ्टी का था एंड निफ्टी में भी सेम ही चीज़ था। तो ओवरऑल आज दिन काफ़ी वॉलेटाइल था, मैं देख रहा था ग्रुप में, तो प्रॉफिट एंड लॉस वाले ऑलमोस्ट इक्वल थे। तो वॉलेटाइल डे भी था, तो मतलब कुछ लोगों का सही बैठा होगा स्ट्रेटजी, कुछ लोगों का नहीं बैठा होगा, और जो सेलर्स थे कॉल सेलर्स वगैरह वो तो अपना बचा के निकल गए, बट मैक्सिमम को दिक्कत आई होगी। तो ये कुछ कुछ चीज़ें थी, कोशिश किया मैंने live market में जितना गाइड करना पॉसिबल हो वो करने का। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मूव कराते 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 फिर जब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट किया फिफ्टी टू फोर हंड्रेड पे, तो उसके बाद आसपास में मार्केट पूरा दिन निकाल दिया। तो वही चीज़ है, अब सिंगल कैंडल्स के ही मूव से तो उसमें आप ज़्यादा क्या ही कर लीजिएगा। और ये भी जो मूव था ये एक बड़ा सा ड्राम करके जो गिरा था, ये वाला मूव 1024 के ही कैंडल में मैंने अपडेट किया था कि सिंगल कैंडल ही वाइल्ड मूव है, 660 के नीचे वहाँ पे आपको दिक्कत दे सकता है। तो इस तरीके से ही था। अब पूरे दिन इसी तरह कुछ ना कुछ चलते रहा, कुछ लोगों ने फ़ायदा उठाया होगा, कुछ लोगों ने नहीं उठाया होगा। एक चीज़ नोटिस करिए, कुछ दिन पहले यहीं पे सपोर्ट लिया था, आज फिर उसको तोड़ने की कोशिश किया लेकिन तोड़ नहीं पाया, एंड फिर उसके बाद वहाँ से फिर वो बाउंस हो गया। तो ठीक है, समझ में आ रहा है कि हाँ कोई सपोर्ट, वो एक्चुअली टेक्निकली सपोर्ट वो सिक्सटी थाउजेंड बैंक एक्स का बन गया था, तो बैंक एक्स में बहुत ज़्यादा ओआई राइटिंग हो गया था सिक्सटी थाउजेंड पे, तो उसके कारण क्या हुआ कि थोड़ा सा दिक्कत देने वाला था वो वहाँ पे। तो उस तरीके से अपने को सोच के रखना होगा कि कभी भी राउंड नंबर के पास है इंडेक्स तो वहाँ सपोर्ट ले सकता है। तो वो बैंक निफ्टी में नहीं दिख रहा था सिक्सटी थाउजेंड, लेकिन बैंक एक्स में दिख रहा था कि वहाँ राउंड नंबर है। तो ये अपने को ध्यान रखना होगा। एनीवेज आते हैं कल के लिए डिस्कशन। और देखिए मेरे को कल भी एक जन ने मेल लिखा कि सर आ, मेरे ना, मेरे मेरे संग ना टेलीग्राम पे आपके नाम से फ्रॉड हुआ है।
तो मैं तो हमेशा कहता हूँ कि देखिए भाई, मेरा ये जो चैनल है प्राइवेट चैनल है, बिना कहीं नहीं मिलने वाला आपको, सर्च करेंगे तो मिलेगा ही नहीं। लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है, नॉर्मल ज्वाइनिंग चार्जेस है, वो ज्वाइनिंग चार्जेस पे करके ही आप एंटर कर सकते हैं, आप ऐसे एंटर नहीं कर सकते। तो आप सोचते हैं कि फ्री में कहीं चले जाएँ और फिर वो आपको स्कैम करके आपका पैसा लूट ले, तो फिर वो तो आप क्या ही बोलें। तो उन्होंने मेरे को यही बोला कि सर मेरे से तो गलती हो गई, आप इन्फॉर्म जरूर कर दीजिएगा व्यूअर्स को कि भाई ऐसा मत करो, फंसोगे फिर किसी दिन। एनीवेज पैसा आपका, आप समझिए अब मैं क्या करूँ। चलिए आते हैं कि क्या डिस्कशन करना है अपना नेक्स्ट डे के लिए। और रहा बात ये स्कैम चैनल्स का, तो इनका कुछ नहीं किया जा सकता है, इसमें समझदारी लोगों की ही होनी चाहिए, क्योंकि कितना स्कैम चैनल आप बंद कराओगे, कितना स्कैम चैनल बंद कराते कराते मैं खुद थक गया, अब कितना चैनल बंद कराऊँ। तो एक पॉइंट होता है उसके बाद नहीं इंसान करवा पाता है, तो करवाते करवाते मैं भी थक चुका हूँ बंद। कल के लिए क्या लेवल ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ नहीं दिमाग लगाना है। ट्वेंटी फोर थ्री फिफ्टी, तीन चार दिन से यही लेवल बता रहा हूँ, इसके ऊपर निकलेगा तो बुलिश व्यू मिलेगा। फर्स्ट लेवल ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड, उसके ऊपर निकलेगा तो फिर आपको अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। और जब तक वो नहीं होता है तब तक ये ध्यान रखिएगा कि ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड का लेवल मार्केट अगर तोड़ता है तो आपको फर्स्ट लेवल का मूव मिलता है ट्वेंटी फोर टू थर्टी तक, ठीक है, एंड सेकंड लेवल का मूव मिलता है ट्वेंटी फोर वन सेवेंटी तक। ये दोनों लेवल ध्यान रखिएगा। तो ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड मार्केट तोड़ता है तो ट्वेंटी फोर टू थर्टी तक फर्स्ट मूव, फिर ट्वेंटी फोर वन सेवेंटी तक सेकंड मूव मार्केट के लिए पॉसिबल है देना। ऑप्शन का देखिएगा तो ऑप्शन का क्या बताएगा आपको, ऑप्शन का बताएगा कि देखिए कॉल राइटिंग तो अच्छी खासी ही हो रही है, पुट राइटिंग के भी प्रीमियम आज टूटे, कॉल राइटिंग, लेकिन जितना प्रीमियम टूटना चाहिए था उतना टूटा नहीं। एक ही चीज़ कहूँगा कि मतलब ओवर द वीकेंड जितना प्रीमियम टूटना चाहिए था उस हिसाब से मंडे को उतना प्रीमियम आज टूटा नहीं। फिर भी कॉल राइटिंग अच्छी खासी है ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड पे, उतना ही पुट राइटिंग भी है, मतलब ये मैक्सिमम स्ट्रैडल वाले ही बैठे हुए हैं। तो वेट करना हो अपने को, या फिर ट्वेंटी फोर थ्री हंड्रेड मार्केट तोड़ दे या फिर थ्री फिफ्टी तोड़ दे, जिस साइड टूटेगा ना, अगर नीचे टूटता है तो पुट राइटर स्वाहा होंगे, ऊपर टूटेगा तो कॉल राइटर स्वाहा होंगे। मूव बड़ा मिलना चाहिए। अभी ये जैसा कर दिया इन लोगों ने कि भाई बैंक निफ्टी को गिनाएंगे, रिलायंस को उठाएंगे और निफ्टी में प्रीमियम डीके खाएंगे, यही इनका चल रहा है। तो वही राइमिंग अभी चल रही है, यही राइमिंग का ये लोग स्टोरी बना के अपना मजा ले रहे हैं। तो ये मज़े ले रहे हैं, हम बस शांति से बैठ के सुने इनको और देखें और क्या कर सकते हैं। तो यही ध्यान रखना है अपने को। और आते हैं बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी तो अलग ही दुनिया का प्राणी है, बट इसके पहले बता दूं, गोवा में मेरा जो इवेंट है ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी नाइन्थ, ऑलरेडी सिक्सटी फाइव के आसपास पार्टिसिपेंट्स रजिस्टर हो चुके हैं। तो और किसी को इंटरेस्ट हो तो देख लीजिएगा before we close all the seats, क्योंकि आप जानते ही हैं कि मैं मैक्सिमम इवेंट्स में पहले ही सीट्स हम लोग क्लोज कर देते हैं। इसमें नहीं कर पा करने का सोचना है क्योंकि हमारे पास बफर है, हमारे पास इसमें ज़्यादा कैपेसिटी है थोड़ा सा, बट देख लीजिएगा और इंटरेस्ट हो तो इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन बनेगा, चेक कर लीजिएगा।
निफ्टी बैंक में आते हैं। अब निफ्टी बैंक में क्या ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है इसमें, सिंपल रखिएगा। फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड का लेवल ऊपर में, ट्वेंटी फाइव का एवरेज क्लोजिंग आया है, फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड का लेवल ऊपर मार्क करके रखिएगा। फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड आज तीन बार उस हर्डल को नहीं ब्रेक कर पाया मार्केट, उसको ब्रेक करता है तो फर्स्ट लेवल आएगा आपका twenty two six fifty two six sixty, जहाँ पे आज मार्केट फिर से हर्डल ले रहा था, एंड उसके बाद फिफ्टी टू एट हंड्रेड। तो क्या ध्यान रखना है कि फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर मार्केट निकलेगा तो फिफ्टी टू सिक्स सिक्सटी, फिर फिफ्टी टू एट हंड्रेड की तरफ मार्केट मूव करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है, उसके लिए प्रिपेयर्ड रहिएगा। डाउन साइड में क्या लेवल ध्यान रखना है, फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड का लेवल तो ये तो ठीक है, डाउन साइड में फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के नीचे मार्केट टिकता है ना तो फर्स्ट लेवल आपको मिलेगा फिफ्टी टू टू फिफ्टी तक का। फिफ्टी टू टू फिफ्टी भी तोड़ा तो फिर डोर ओपन होगा अपना सीधा फिफ्टी टू थाउजेंड तक का। अब फिफ्टी टू थाउजेंड एक राउंड नंबर है, उसको तोड़ने में थोड़ा मेहनत लगेगा, तो इतना ईजिली टूटेगा ऐसा मेरे को थोड़ा सा डाउट है। बाकी देखते हैं कि क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, एंड उसके हिसाब से अपने को अप्रोच रखना है कि फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के नीचे मार्केट टिकेगा तो fifty two two fifty two two fifty, fifty two thousand की तरफ मार्केट अप्रोच कर सकता है। फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर निकला तो सिक्स सिक्सटी एट हंड्रेड की तरफ मार्केट का मूवमेंट पॉसिबल है। ऑप्शन का देखेंगे तो ऑप्शन का तो दिखाया कॉल राइटिंग बहुत हैवी है, बट पुट राइटिंग में देखिए फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड पर अच्छी खासी पुट राइटिंग है, two eighty eight two eighty nine points के प्रीमियम है यहाँ पे। अब ये टूटा अगर फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के नीचे तो ये पुट राइटर्स ना सीधा खत्म कहानी वाले जाएंगे, क्योंकि बड़ी क्वांटिटी में पुट राइटर्स हैं। फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के नीचे टूटने में टू फिफ्टी तक का इजी मूवमेंट, टू हंड्रेड के बाद सीधा टू फिफ्टी के बाद सीधा फिफ्टी टू थाउजेंड तक का डोर ओपन है। जितना राइटिंग है उसके हिसाब से मूवमेंट ये इजीली पॉसिबल भी है। एंड मेरा जो एक्सपेक्टेशन था उसके हिसाब से आज मार्केट को फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड के नीचे क्लोज नहीं करना चाहिए था, स्ट्रेंथ दिखाना था मार्केट को, तो मार्केट ने क्लोज किया है, तो देखते हैं कि क्या होता है, बट वही है जज करना पड़ेगा। फिर आते हैं अपना अगले उसके लिए Nifty fin service. Nifty fin service में क्या ध्यान रखना है, सॉरी निफ्टी फिन सर्विस में क्या ध्यान रखना है अपने को कि इसमें अपने को मार्क करके रखना है ट्वेंटी थ्री फाइव सेवेंटी का लेवल, ठीक है। ट्वेंटी थ्री फाइव सेवेंटी के नीचे अगर मार्केट टिकता है तो twenty three four five hundred first level and उसके बाद फिर फोर सिक्सटी सेकंड लेवल आपके लिए ओपन हो जाएगा। तो ट्वेंटी टू फाइव सेवेंटी के नीचे मार्केट टिकने में twenty two five hundred first level, four sixty second level. Upside में क्या लेवल ध्यान रखना है, देखिए अपसाइड में मेरे हिसाब से आपको लेवल ध्यान रखने चाहिए सिक्स हंड्रेड थर्टी का। ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड थर्टी की ओर मार्केट निकलता है तो twenty three seven hundred first level and twenty three seven hundred भी मार्केट निकाल दिया तो फिर क्या है, एक बड़े ब्रेकआउट की तरफ मार्केट बढ़ने की कोशिश कर सकता है, तो उसके हिसाब से आप अपना ध्यान रखिएगा। अब आते हैं मेजर स्टॉक चार्ट्स पे। अब ये स्टॉक चार्ट्स का हम डिस्कशन क्यों कर रहे हैं, ये स्टॉक्स में कोई बाइंग एंड सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। इसका डिस्कशन का पर्पस सिर्फ ये है कि ये जो हमने Nifty, bank Nifty, fin Nifty discuss किया, तो इन स्टॉक्स में मूवमेंट कौन करा सकता है, बिकॉज इंडेक्स अपने से मूव नहीं करता है, स्टॉक्स मूव करते हैं फिर इंडेक्स मूव करता है, ठीक है। तो क्या ध्यान रखना है अपने को, H D F C bank में सिक्सटीन फोर्टी सिक्सटीन थर्टी जिस साइड ये ब्रेकआउट करेगा उस साइड ये अपने भी मूव करेगा, बैंक निफ्टी को भी ड्रैग करेगा, ध्यान रखिएगा। एक्सिस बैंक 1285, इसके नीचे इसमें वीकनेस आ सकता है और इसमें वीकनेस आए तो बैंक निफ्टी को भी वीकनेस ये करा सकता है। आईसीआईसीआई बैंक ठीक ठाक आज टुवर्ड्स द एंड अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम लिया है, 1230 के नीचे जब तक नहीं आता है ना तब तक इसमें वीकनेस नहीं है, एंड इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है एचडीएफसी बैंक में और फिर निफ्टी में, तो इतना ईजिली ये भी आपको मौका शायद ही देगा। कोटक बैंक काफ़ी अच्छे खासे लेवल से बैठा हुआ है 1850 के नीचे, लेकिन होगा क्या कि एक बार वीकनेस का दिक्कत दे सकता है ये, तो ध्यान रखिएगा। बजाज फाइनेंस फिन निफ्टी का अपार्ट फ्रॉम बैंक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर में यही आता है, 7080 के नीचे आएगा ये तो ही इसमें वीकनेस है, तभी इसमें एडिशनल वीकनेस फिन निफ्टी में क्रिएट होगा, नहीं तो नहीं होगा। इन्फी निफ्टी को जो संभाल के रखने वाले स्टॉक्स में से यही एक स्टॉक है, तीन बजे वाली कैंडल में ठक करके उड़ जाता है ये ऐसा, तो 1655 का लेवल मार्क करके रखिएगा, इसके नीचे आएगा इसमें तो वीकनेस आएगा, तभी निफ्टी में वीकनेस है। रिलायंस, अब अंबानी साहब जस्टिन बीबर को नचवा रहे हैं अपने बेटे के शादी में, भले वो <laughs> संडोगति में चला आता है वो अलग बात है, उसको भी कपड़ा खरीद के दे देते, खाली पचहत्तर करोड़ रुपया देते तो एक दो तो मनीष मल्होत्रा से एक दो डिजाइनर ड्रेस भी दिलवा देते, बट वो भी नहीं होता ये लोग से। एनीवे छोड़िए, है तो कंजूस ही ना वो लोग, पब्लिक के लिए तो कुछ करेंगे नहीं, और शादी का खर्चा निकालने के लिए जियो का प्लान बढ़ ही गया है। उस प्लान का जो प्राइसिंग बढ़ा है ना, उससे आपका इनका रेवेन्यू में इंक्रीज रफली फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का होने वाला है। फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू इंक्रीज का मतलब ऑलमोस्ट टेन से इलेवन थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज है वहाँ पे। तो आप सोच ही नहीं सकते कि खाली बस मोबाइल रिचार्ज का प्लान बढ़ा देने से इनको कितना फ़ायदा हुआ है। थर्टी वन नाइन्टी ये लेवल ध्यान रखिए, थर्टी वन नाइन्टी के नीचे ये टिकेगा तभी नीचे कोई ब्रेकडाउन है, नहीं तो नहीं है। एक्चुअल ऑफ लेट मूव करना चालू किया है ट्रेड ब्रेन्स ने ना, जैसे ट्रेड ब्रेन्स पोर्टल जो आपका इसका है ट्रेड ब्रेन्स पोर्टल, तो इसमें ना इन्होंने एक स्टॉक रिसर्च रिपोर्ट भी पब्लिश किया था और मैंने ये अपने ग्रुप में भी शेयर किया था। इसमें इन्होंने एचयूएल के ऊपर एक अच्छा रिपोर्ट डाला था। एंजल वन का तो एक रिपोर्ट है ही, ये एक बार पढ़ लीजिएगा आप लोग, ये portal dot trade brains dot com है। और इसमें इन्होंने ये एचयूएल का भी एक रिपोर्ट दिया था, मैंने अपने ग्रुप में शेयर किया था पढ़ने के लिए, अच्छा रिपोर्ट उन्होंने निकाला तो उसमें ये बताया था उन्होंने कि एचयूएल का मूवमेंट पॉसिबल है एंड दिख भी रहा है तब से मूवमेंट, ठीक है, अच्छा है। ट्वेंटी फाइव सेवेंटी ये लेवल ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी फाइव सेवेंटी के नीचे अगर आता है तो ट्वेंटी फाइव फोर्टी। अब देखिए ये सब जो सेबी रजिस्टर्ड प्लेटफॉर्म्स है ना, ये लोग बात कर सकते हैं स्टॉक्स की, हम लोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हाँ आते हैं इसमें अदर एसेट क्लासेस में, क्रूड में मार्क कर लीजिएगा सिक्सटी नाइन हंड्रेड एंड नीचे में सिक्सटी एट सिक्सटी, जिस साइड तोड़ेगा अच्छा मूव दे सकता है।
सिल्वर 93,500 के ऊपर निकलेगा, वापस से बुलिश हो जाएगा। बुलिश तो ये है ही, फर्दर बुलिश 93,500 के ऊपर आएगा। और शॉर्ट का तो अभी कोई सोचना ही नहीं है, जो लोग भी शॉर्ट कर रहे हैं फंस ही रहे हैं सब लोग। नेचुरल गैस काफ़ी नीचे चल रहा है, 195 के ऊपर फिर से बुलिशनेस आ जाएगा। गोल्ड ये जब 200 मतलब 200 रुपये 400 रुपये गिरता है, बढ़ता है हज़ार रुपये सीधा, तो क्या ही करिएगा। सेवेंटी टू सिक्स हंड्रेड नीचे में, सेवेंटी टू एट हंड्रेड ऊपर में, जिस साइड तोड़ेगा अच्छा मूव दे सकता है आपको। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिए।